Hello friends, cook with anju में आप सबका स्वागत है। आज हम घर पे मटकी को या मोठ को कैसे अंकुरित करें ये देखने वाले हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, बस आपको एक मोठ या मटकी का पैकेट ला के रखना है। इससे आप बहुत ही आसान तरीके से बाज़ार जैसी जो अंकुरित वाली मटकी होती है वैसे बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस तरह से अगर आप वीडियो फॉलो करोगे तो आपकी भी मोठ या मटकी इसी तरह से खिली खिली बनेगी, को किसी भी प्रकार का स्मेल भी नहीं आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक बोल लेना है और उसमें एक कटोरी मोठ या मटकी डाल देनी है। तो इसे अच्छे से एक या टू टाइम उसको वॉश कर लीजिए। फिर उसके बाद उसमें डाल दीजिए पानी। तो एक कटोरी हमारी मोठ है यहाँ पे, तो हम उसमें लगभग तीन कटोरी पानी डालेंगे। पानी हमेशा उसके तीन गुना होना चाहिए ताकि मटकी अच्छे से फूल जाए। तो इसको ढक के हम ओवरनाइट के लिए छोड़ देंगे। दूसरे दिन आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी जो मोठ है या मटकी है बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। अगर आप इसे हाथ से प्रेस करोगे तो ये दबेगी, इतना ये सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें जो पानी है वो निकाल देंगे। बहुत बार ऐसा होता है ना कि आप भूल जाते हैं मोठ को भिगोया हुआ, उसको स्मेल आना शुरू हो जाता है या उस पर बुलबुले आना शुरू हो जाता है। इसलिए हमेशा उसको भीगने के बाद भी एक या दो दफ़ा आप उसको अच्छे पानी से धो लें ताकि इसमें कोई भी प्रकार का स्मेल ना रहे। तो यहाँ पे हमने मोठ या मटकी को दो टाइम हमने धो लिया है और इसमें जो भी पानी है वो निकाल लिया है। अभी बिल्कुल हमारी फ्रेश ये मटकी है। तो इसे डायरेक्टली आप अंकुरित करने के लिए छोड़ दिए छोड़ देना मत। तो इसे पहले तो हमें छलनी में निकाल के रखना है। तो देखिए यहाँ पे हमने छलनी में रखा है और इसके नीचे एक पतीला रख दिया है। जो भी इसमें एक्सेस वाटर होगा वो पूरी तरह से निकल जाएगा। आप देख सकते हो इसे कम से कम 20 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देना है ताकि मोठ या मटकी पूरी तरह से थोड़ी सी ड्राई हो जाए। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी रहेगा तो ये गीली गीली अंकुरित होगी और इसमें बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगेगा। तो देखिए इसी तरह से हम छोड़ देंगे। छलनी में इसे 20 मिनट तक हमने छोड़ दिया है। 20 मिनट हो चुके हैं और 20 मिनट के बाद इस तरह से हमने एक कॉटन का कपड़ा लिया है। तो ये थोड़ा सा वेट कपड़ा है, मतलब थोड़ा सा गीला कपड़ा है, और इसे इस तरह से ढक के अब हम इसे किसी गर्म जगह पे छोड़ देंगे। बेहतर है इसे आप ओवन में रखो तो ये एक दिन में बहुत ही अच्छे से अंकुरित हो जाती है। तो बंद अवन में आपको इसे रखना है ताकि इसको हवा न लगे। अगर आपके पास अवन नहीं है तो किसी भी आप गर्म जगह पे जहाँ पे ज़्यादा हवा ना लगे वहाँ पे छोड़ दीजिए। मैं दूसरे दिन आपको ये दिखा रही हूँ, बस एक दिन में हमारी जो मोठ है, मटकी है, इस तरह से अंकुरित हो जाती है। बहुत ही मतलब खिली खिली बनी है, आप देख सकते हो कहीं भी भी चिपकी नहीं है। इतनी खिली खिली आप घर पे बना के फ्रेश मोठ या मटकी का इस्तेमाल कर सकते हो। इससे सब्जी, मिसल पाव आप जो भी चाहे बना सकते हो।
देखा ना कितना आसान तरीका है फ्रेंड्स। बस आपको इसे छन्नी में एक सॉफ्ट कपड़े से ढक के रखना है ताकि आपकी जो मोठ है, मटकी है, आसान तरीके से अंकुरित हो जाए। तो देखिए, ये अंकुरित मटकी आप लगभग चार या पाँच दिन फ्रीज में रख के एयर टाइट डब्बे में रख के खा सकते हो। तो इसे अब हम एक प्लेट में निकाल देंगे इस तरह से। देखिए कितनी खिली खिली बनी है। तो बनी है ना बाज़ार जैसी, बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये छोटे छोटे जो टिप्स मैंने आपको बताई है वो ज़रूर फॉलो कीजिए ताकि आपकी भी मटकी इसी तरह से खिली खिली बने। तो रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।